हेलो गाइस, welcome in Aapki Pooja. आज मैं आपको ओरिजिनल रेसिपी दे रही हूँ Raffaello Cake की। बहुत पुरानी रेसिपी है। पहले ज़माने में क्रिश्चियंस यही वाला केक घर पे बनाते थे। इसके लिए फ्रेंड्स मैंने आधा किलो का हार्ट शेप का स्पॉन्ज बनाया है वेनिला, और ये देखिए कितना अच्छा मेरा स्पॉन्ज बना है, ये मैं आपको दिखा रही हूँ। और इसके ऊपर हम जो टॉप लेयर होती है फ्रेंड्स काट देंगे, क्योंकि थोड़ी रफ है तो ये रफ अगर केक में आता है तो अच्छा नहीं लगता, तो इसके लिए हम लोग ये ऊपर वाली काट देंगे लेयर। अब इसको हम लोग थ्री लेयर्स में काटेंगे, वैसे ही जैसे हम लोग बनाते हैं। थ्री लेयर्स में काटने के बाद मैं आपको अंदर से भी दिखाती हूँ हमारा कैसा स्पॉन्ज बना है। ये देखिए पहली लेयर में काटने जा रही हूँ, ये देखिए किस तरीके से आ, काट रही हूँ नाइफ से। अब ये देखिए कितना अच्छा हमारा स्पॉन्ज बना है। तीन मैंने ले, लेयर ली है और सबसे पहले हम डालेंगे इसके अंदर शुगर सिरप, मगर उससे पहले मैं आपको Filling बता दूं, Filling हम लोग इसके अंदर क्या यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको Filling के लिए बताती हूँ। सबसे पहले एक लेंगे खाली बोल और उसमें मैंने लिया है करीब डेढ़ कप मैंने लिए Whipped Cream. Whipped Cream friends डालेंगे हम करीब डेढ़ कप। इसमें हम सारे अपना सारा का सारा अपना सारा मिला लेंगे इंग्रेडिएंट्स, क्योंकि क्रीम फ्रेंड हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि केक सॉफ्ट भी रहे और अच्छा भी रहे। इसके अंदर मैंने अमूल का यूज़ किया है Condensed Milk, ये आधा कप है, आधा टीन ले सकते हैं, आधा कप। इसके बाद मैंने आधा कप ही लिया है Desiccated Coconut, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें ज़्यादा जो है यूज़ होता है कोकोनट का ही होता है। अब डाला है मैंने आधा कप मेल्टेड किया हुआ White Chocolate. फ्रेंड्स इसके अंदर चीज़ भी डाल सकते हैं हम लोग, पसंद है तो आपको, वरना चीज़ जिन लोगों को पसंद है वो डाल दीजिए, नहीं तो आपकी मर्जी है। ये मैंने लिया है फ्रेंड्स कोकोनट का सेंस, मैंने आपको पहले भी बताया है। इसके अंदर कोकोनट फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है और जाता Raffaello Cake में कोकोनट ही है। तो ये इसकी मैंने ड्रॉप्स लिए हैं। इसके बाद हम लोग इसको एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे, और मिक्स इसलिए देना है क्योंकि जो इसका Desiccated Coconut है वो अच्छी तरीके से हमारा मिक्स हो जाए क्रीम के अंदर। अब हम फ्रेंड्स अपना बोर्ड लेके अब बनाना शुरू कर रहे हैं अपना केक। बोर्ड रखा, उस पर क्रीम सेटल की और वन बाय वन हम लोग अपनी स्पॉन्ज लेंगे और स्पॉन्ज के ऊपर ये मैंने लिया है शुगर सिरप। शुगर सिरप के बाद अपना ये बना हुआ Filling डालेंगे, Filling को स्प्रेड कर देंगे अच्छी तरह फ्रेंड्स, और उसके बाद second layer and third layer. आप देख लीजिए किस तरीके से मैं फैला रही हूँ। ये हमने अच्छी तरीके से जो अपनी Filling है बहुत अच्छी तरह फैला देनी है। अब ये देखिए मैं सेकंड लेयर लगा रही हूँ और साथ में फ्रेंड्स ये भी आपको याद रखना है कि साइड में से आप क्रीम का बैलेंस बनाते हुए चलें और ताकि जो आपका केक है वो डिसबैलेंस ना हो। इसी तरीके से मैंने तीनों लेयर तैयार कर ली हैं। तीनों लेयर तैयार करने के बाद इसको केक को मैं पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दूँगी, एडजस्ट करते रहिए। ये देखिए मैंने पूरा इसको Whipped Cream से अंदर Filling डालकर तैयार कर दिया है। तैयार किए हुए केक को मैं पाँच मिनट के लिए फ्रेंड्स सिर्फ फ्रिज में रखूँगी ताकि जो इसकी अंदर की Filling है और बाहर की क्रीम है वो सब सेटल हो जाए। ये देखिए क्रीम की परत भी हमें अच्छी लगानी है। सिर्फ हमें पाँच मिनट का रेस्ट देना है अपने केक को, क्योंकि जो इसकी जो सेटल हुई क्रीम जो क्रम कोट्स होते हैं वो सारे अच्छी तरह सेटल हो जाए। ये दिखाई मैं आपको दिखाती हूँ, पाँच मिनट बाद हमारा केक कुछ इस तरीके से, बस आपको ध्यान रखना है आपकी जो क्रीम है वो अच्छी तरीके से हमें अच्छी तरीके से हमें केक के ऊपर कवर करनी है, कोई भी क्रम कोट बाहर या कोई Filling बाहर ना आए। तो इसी चीज़ का हमें इस केक में बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि फ्रेंड्स एक तो क्रम कोट है, दूसरा Desiccated Coconut है जो कि बहुत ही रफ हमारी एजेस दिखाएगा, तो इसलिए हमें क्रीम का अच्छे से यूज़ करना है और पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखना है। ताकि इसी बात के लिए मैं आपको ज़्यादा जोर दे रही हूँ कि आप अपने केक को सिर्फ पाँच मिनट के लिए फ्रिज में ज़रूर रखिए ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरह सेटल हो जाए। फ्रेंड्स इसके बाद मैंने ये लिया है, फ्लेक्स लिए हैं, या तो आप फ्लेक्स घर में भी कर सकते हैं, कद्दूकस से वाइट वाली चॉकलेट को आप लोग कर सकते हैं। ये मैंने कद्दूकस की भी White Chocolate ली है, इसके ऊपर मैं केक के ऊपर डाल रही हूँ फिर से निकाल कर, ताकि चॉकलेट है वो इसके ऊपर अच्छी तरह सेट हो जाए। सेट करने के बाद साइड में भी हम लोग ऐसे हाथों से सारी चॉकलेट चिपका देंगे। इसको हम लोग फ्रेंड्स वाइट इफेक्ट दे रहे हैं, आप तो चाहे रेड कलर दे सकते हैं, मगर Raffaello cake friends white colour का ही होता है। अब मैं एक आपको यूज और दिखा रही हूँ, मैं इसके ऊपर ट्री बना रही हूँ। ये मैंने White Chocolate ली है, दो बूंदे लिए फ्रेंड ग्रीन कलर की, इसका हम बनाएंगे ट्री। ट्री के लिए लिया बटर पेपर और ये स्क्रूअर्स लिए हैं हाफ हाफ करके, हाफ हाफ करके ये जो हम इसके ऊपर बनाएंगे ट्री का इफेक्ट देंगे। ये देखिए किस तरीके से मैंने ये पाइपिंग बना दिया है ग्रीन कलर का। अब इसके ऊपर मैं ये देखिए ऐसे ट्री बनाऊंगी, पहले मैं एक कोट करके बनाऊंगी हल्का सा ऐसे, ताकि हमारी जो स्क्रू है स्टिक है वो जो चॉकलेट के साथ थोड़ी जम जाए। सर्दियों में फ्रेंड्स जल्दा हमें जल्दी रिजल्ट अच्छा मिलता है, क्योंकि सर्दियां हैं तो जो मेल्ट चॉकलेट है वो जल्दी इसके ऊपर जम जाती है। ये सेकंड कोट मैं कर रही हूँ अच्छी तरीके से। और इसके ऊपर फ्रेंड्स हम लोग अपना यूज़ करेंगे जो मार्केट में बहुत अच्छी स्प्रिंकलर्स आती हैं, तरह तरह की स्प्रिंकल्स आती हैं फ्रेंड्स आजकल। मैं ये थोड़ी सी कलरफुल यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए बहुत अच्छा इफेक्ट आता है फ्रेंड्स इसका। ये देखिए आप अभी तो नहीं दिखाई दे रही, सूखने के बहुत बहुत अच्छा ही रिजल्ट हमें दिखाई देगा। इसके बाद मैं लास्ट में फ्रेंड यूज़ करूंगी स्टार का। एक एक स्टार हम टॉप पे लगा देंगे।
अभी सूखने के आप रिज़ल्ट देखिएगा, सूखने के बाद कितना अच्छा रिज़ल्ट आता है हमारा। और ये साथ में ब्राउन कलर लिया है, ब्राउन कलर का मैं थोड़ा सा इसका स्टेम बना दूँगी। ये देखिए सूख गई हैं, आप दिख रही है ना फ्रेंड्स कितनी बढ़िया हमारी ट्रीज दिख रही हैं। ये इस तरीके से हम अपने स्टाइल से फ्रेंड्स आप कैसे भी लगा सकते हैं ट्रीज को। ये चॉकलेट है, इडेबल है सारा हमारा केक ऊपर से भी, और जो ट्रीज बनाए हैं ये भी चॉकलेट के हैं, इडेबल हैं। कैसे भी करके आप अपने स्टाइल से लगा सकते हैं। अब फ्रेंड्स स्नो इफ़ेक्ट देने के लिए मैंने ऊपर से लिया है Desiccated Coconut. ये देखिए इस तरीके से मैं पेड़ों के ऊपर जो ये ट्रीज हैं इसके ऊपर ऐसे एक स्नो का इफ़ेक्ट देने के लिए ये डाल रही हूँ। ये देखिए हमारे ट्रीज कितने अच्छे लग रहे हैं, आप खुद ही देख सकते हैं। सेटल करते रहिए क्योंकि सॉफ्ट केक है बहुत ज़्यादा, हमारा स्पॉन्ज भी सॉफ्ट बना है और साथ में हमारी फीलिंग्स भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। तो आप ऐसे Desiccated Coconut डाल के और साथ में केक के ऊपर भी थोड़ा सा डेसिकेटेड कोको डालकर आप पाउडर डाल कर ना पूरे केक को वाइट वाइट कर दीजिए, बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे आइस गिरी हुई है। अब लास्ट में पाइपिंग बैग लिया है, नीचे से बॉर्डर दूंगी फ्रेंड्स में और ऊपर से भी थोड़ा थोड़ा सा मैं इसको इफेक्ट दूंगी। एक पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम ली है, ये देखिए नीचे से थोड़ा नीट करने के लिए मैंने नीचे से बॉर्डर बनाया है। इसी तरीके से हम ऊपर भी अपना बॉर्डर बना देंगे। तो बताइए फ्रेंड्स कैसा लग रहा है मेरा केक? Raffaello Cake बनाया है फ्रेंड्स, ये बहुत पुरानी एक केक रेसिपी है जो कि पहले ज़माने में ये बनाते थे। इसके बाद फ्रेंड्स अब हमारा केक कैसा लग रहा है बताइए, और आपको किस चीज़ की रेसिपी चाहिए आप मुझे ये भी बताइए। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरी रेसिपीज़ को शेयर कीजिए। देखिए इसका लुक आप देख सकते हैं कितना प्यारा केक बनाया हमारा। तो friends bye bye and take care. शुक्रिया बहुत बहुत मेरे चैनल को प्यार देने के लिए। Thank you so much guys.